Hello students, तो last class में हम लोग discuss कर रहे थे NCIT exercise 1.2 जो कि आपका relation and function का exercise है last class में मैंने आप लोगों से बोला था कि next class में हम लोग composition of function पढ़ेंगे तो आज हम लोग basically start करेंगे composition of function composition of function basically क्या होता है कि पहले start करने से पहले मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा जैसे मालीज अगर आपको f of x कोई function दे रखा है f of x कालीज आपको कोई function दे रखा है x square plus 2x plus 3 x square plus 2x plus 3 अगर मैं आपसे पूछू f of 1 तो आप क्या करेंगे f of 1 मैं आपसे पूछू तो आप क्या करेंगे जहाँ जहाँ x है आप वहाँ वहाँ 1 रखेंगे क्यों आप यहाँ पे x को किस से replace दिये है 1 से f of x था f of 1 तो यहाँ भी आप क्या करेंगे x को 1 से replace करेंगे तो क्या हो जाएगा यह 1 का square plus 2 into 1 plus 3 t कितना हो जाएगा 1 plus 2 plus 3 कितना मिल जाएगा आपको 6 मिल जाएगा अगर मैं आपसे इसलिए में पूछू f of t कितना होगा f of t अब आपने क्या किया x के जगा क्या रख दिया t रख दिया तो आपके पास जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ क्या करेंगे t रख दिया q क्योंकि x को आपने t से replace दिया तो क्या हो जाएगा यह t का square plus 2t plus 3 जहाँ जहाँ x थाम ने क्या किया 3 रख दिया means कहने का मतलब यह है अगर आपको f of x कोई function दे रख दिया f of 1, f of 2, f of p, f of t आपसे कुछ भी पुछेगा तो आप क्या करेंगे x के जगा वो function रख देंगे ऐसे माल लिजी आपको g कोई function दे रखा है g of x माल लिजी आपको दे रखा है x cube plus 1 यह आपको g of x function दे रखा है अगर मैं आपसे पूछू g of 1 तो आप simply क्या बताएंगे 1 का q plus 1 कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा लेकिन अगर मैं आपसे पूछू f of g of x f of g of x इसको हम लोग क्या लिखते हैं ऐसे basically fog x जो आपका यह होता है इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं f of g of x लिखने का तरीका यह है f of g of x f of g of x अगर आपको function यह है f of x यह दे रखा है g of x आपको यह दे रखा है f of x आपको यह function दे रखा है और g of x यह दे रखा है आपसे क्या पूछा है f of g of x g of x आपको कितना है ध्याँ चे देखिए x cube plus 1 g of x आपके पास यही तो है x cube plus 1 अब आपसे क्या पूछ रहा है f of x cube plus 1 f of x आपके पास यह था f of x cube plus 1 कितना हो जाएगा अब जहाँ जहाँ x x को अब इतने किसे replace किया है x cube plus 1 से अब जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ आप क्या करेंगे x cube plus 1 रखेंगे चलिए x square था तो x की जगह हम ने क्या रख दिया x cube plus 1 का square plus 2 times x cube plus 1 plus 3 यह आपके क्या हो जाएगा f of g of x इसी को हम लोग बोलते हैं composition of function इसी को हम लोग क्या बोलते हैं composition of function जब आपके 2 function वर्ज होते हैं f of g of x बोलिए या आप g of x बोलिए g of f of x आपका क्या होगा g of x अगर आपका ऐसे लिखा है जिसका क्या मतलब होता है g of f of x अगर मैं आप से से में पूछ हूँ g of f of x क्या होगा देहां से देखिएगा g of x x की जगह आप क्या रख रहे हैं f of x f of x आपके पास कितना है x square plus 2x plus 3 means g of x square plus 2x plus 3 अब आप बताए g of x आपके पास अगर यह है तो g आप इतना क्या होगा अब x को आपने किससे रिप्लेस दिया है इससे तो आपके पास अब जहां जहां x है आप क्या करेंगे यह लिखेंगे तो आपके पास कितना हो जाएगा ध्यास देखिए x square plus 2x plus 3 का whole cube plus 1 x के जगा हमने क्या रख दिया यह रख दिया whole cube plus 1 यह आपका क्या है g of f of x इसे को हम लोग क्या बोलते है composition of function अब आप लोग उपर पढ़िए अगर आपका कोई function a to b and g कोई function b to c है तो देन आप function g of f g of f a to c defined by g of x is equal to g of f x for all x belongs to a it's called the composition of f and g means अगर आपका f function a to b है अगर कोई भी आपका f function a to b है और आपका g function b to c है अगर आपको define करना है g of f तो आप क्या define करेंगे g of f आप क्या define करेंगे a to c इसी को हम लोग क्या बोलते हैं composition of function in f and g तो अभी हम लोग कुछ question करेंगे तो आप लोगों को और clearty होगी composition of a function मुझे पता है अभी आप लोगों को कुछ निसम्द में आया है आप लोगों को जितना भी समद्द में आया है आप लोग उतना लिख लिजिए अभी हम लोग question करने चल रहे हैं तो आप लोगों को clarity होगी आप लोग जो भी समद्द लिख लिख लिजिए बाकि हम लोग चल रहे हैं कुछ question करेंगे चलिए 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 देखिए आप हम लोग इस example से समझेंगे आप से क्या पूछा है यह 4G and G OF पहले आप लोग इसको partner सीखिए यह 4G मतलब क्या हुआ F OF G OF X F OF G OF X G OF G OF X F OF G को आप लिखेंगे कैसे ऐसे समझेंगे F OF G को लिखने का तरीका होता है F OF इस bracket को हम लोग क्या पढ़ते है F OF G OF X माल लिजे गर आपको यहाँ पे X लिखा होता तो F OF G OF X आप यहाँ पे लिख लिजे छोटा सा X इसका मतलब यह होता है और माल लिखेंगे आपको ऐसे लिखा हो है G OF X इसका मतलब होता है G OF F OF X आपको यह पढ़मा आना चाहिए आप से क्या पूछा है F OF G OF X and G OF G OF X तो चलिए हम लोग क्या निकालेंगे भी F OF G OF X आप ऐसे लिख लिख लिजे F OF G OF X इक्वल तो F OF X आपको कितने दे रखा है ध्यान से देखिए F OF X आपको क्या दे रखा है X स्क्वाइर अब हमको क्या निकालना है F OF G OF X तो आप क्या करेंगे X की जगह G OF X रख रिप्लेस दिए है X की जगह आपने क्या किया है G OF X रखा है न तो इसमें भी आप X की जगह G OF X रखेंगे नई समझे फिर से समझे F OF X is equal to X squared था आपने क्या किया है X की जगह क्या लिख दिया f के अंदर, f के अंदर आपने x की जगान लिखा है g of x, थ्यान से देखिए g of x, तो जहाँ जहाँ x है, वहाँ वहाँ g of x रख दीजिए, यह कितना हो जाएगा आपका, आपने x की जगान g of x रख दिया, अब इसका whole square, यही तो होगा, तो f of g of x is equal to, f of g of x is equal to, g of x आपको कि 2x plus 1, 2x plus 1 का whole square, यह आपको क्या आगया, f of g of x आगया, अब सेकेंड आप से क्या बोला है, g of f, यह आप था, f of g of x, आईए, g of f of x हम लोग यहाँ निकालती है, g of f of x, अब ध्यान से देखिएगा, g of x आपको कितने दे रखा है, 2x plus 1, g of x आपको कितने दे रखा है, 2x plus 1, आप क्या लिखा है यहाँ पे, g of f of x, means इस बार इसमें x की जगह f of x आ गया है घ्यांज देखिए x की जगह आपका क्या आ गया है f of x आ गया है x की जगह क्या आ गया है f of x आ गया है means अगर x की जगह f of x आ गया है तो जहां जहां x है वहां वहां f of x होना चाहिए means g of f of x is equal to अगर आपने यहाँ x की जगह f of x रखता है तो यहाँ भी x की जगह आप f of x रखेंगे two times x की जगह जब आप f of x रखेंगे तो आप पर यह बनेगा plus one यहाँ पर कोई x नहीं था हमने same ऐसे लिख दिया जहाँ जहाँ x था वहाँ वहाँ हमने f of x रख दिया अभी आप f of x से x से replace कर दीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा यही equation g of x is equal to 2x plus one तो चलिए g of f of x is equal to उपर देखिए f of x की value कितनी है x square f of x कितना है x square तो two times f of x कितना है x square 2x square plus one तो आपका g of f of x कितना आ गया 2x square plus one f of g of x कितना आ गया 2x plus one का whole square आप यहाँ से यह भी देख सकते है f of g of x equal to g of f of x कोई जरूरी नहीं है यह आप देख सकते हैं f of g of x 2x plus one का whole square आ रहा है और g of f of x 2x square plus one आ रहा है दोनों equal नहीं है आपको गनोट लगा के लिख लीजिए गा कि f of g of x और g of f equal to कोई जरूरी नहीं है means यह commutative नहीं होंगे in general f of g does not equal to g of f आप लोग इसको लिख लीजिएगा आप लोग मेरे साब से यह example समझे हैं आप लोग इसको लिखिए अभी हम लोग कुछ और examples करेंगे आप लोग इसको लिखिए अभी हम लोग कुछ और अच्छे अच्छे examples करेंगे तो आप लोग वह को clarity होगी आप लोग अपने लाग्वज में जिस भी language में आपको समझने हैं आप लोग लिख लिजिए अब हम लोग चल रहे हैं और examples करेंगे चलिए लिख लिजी आप लोग चलिए देखिए एक्जांपल नंबर 2 में आपको क्या दे रखा है f दे रखा है 1 3 4 से 1 2 5 g function दे रखा है 1 2 5 से 1 3 और आप से क्या पूछा है f आपको ये दे रखा है आपको ये दे रखा है तो आपसे बोला है g of f आपसे क्या पूछा है g of f पहले आप लोग ये समझे ये 1,2 का मतलब क्या है x is equal to 1 पे y is equal to कितना है 2 means f of 1 कितना है 2 f of 3 कितना है 5 जो आप सेट में ऐसे लिखते हैं मानले ये 1,7 8,9 इसका मतलब क्या है 1 का image कितना है 7 1 का image 7 है मतलब अगर आपके ये f बोल दीजिए तो f of 1 कितना है 7 f of 8 कितना है 9 means 1 का image क्या है 7 8 का image कितना है 9 मेरी साथ से आप लोग समझपा रहे हैं मैं आप लोगों को क्या बताना चाहा रहा हूँ अगर f of आपका order पे ये रैसे लिखा हुआ है कुछ भी लिखा हो 1 कामा 7 तो f of 1 कितना है 7 means x is equal to 1 पे y is equal to 7 है x is equal to 8 पे y is equal to 9 है मेरी साथ से आप लोग इसको समझपा रहे हैं मैं आप लोगों को क्या समझाना चाहा रहा हूँ चलिए आप question देखी है आप लोग आप लोग से question में क्या पूछा है g of f आप से question में पूछा हुआ है चलिए देखी तो हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले f function आपको ये दे रखा है g function आपको ये दे रखा है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे G of F of 1 G of F of 3 G of F of 1 G of F of 3 G of F of 5 Sorry, 4 F of 4 यही तो हम लोग कैलकुलेट करेंगे चलिए बोलिए F of 1 आपके कितना है F of 1, 2 है क्या F of 1 आपके कितना है 2 है, तो आप क्या करेंगे सिधा-सिधा लिखेंगे G of 2 is equal to यहाँ पर देखिए F of 3 आपके कितना है 5, F of 3 कितना है 5 लिख दीजी G of 5 is equal to बस आप लोग ऐसे लिखते चलिए F of 4 कितना है 4 आपके यह है F of 4, 1 F of 4 कितना है 1, तो आप क्या करेंगे इसे G of 1 लिख देंगे और आगे चलिए G of 2 G of 2 आपके कितना है यह आपका Giga function है तो G of 2 आपके कितना है 3 G of 2 आपके कितना है 3 G of 5 G of 5 आपके कितना है 1 G of 1 G of 1 आपके कितना है 3 अब आप से क्या बोले लिखने के लिए G of F तो G of F of 1 कितना आ गया 3 G of F of 3 कितना आ गया 1 G of F of 4 कितना आ गया 3 मेरी साब से आप लोग चमास पा रहे हैं मैंने G of F कैसे लिखा हैं आप लोग इसको लिख लिजी अब हम लोग कुछ और एक्जामपल करेंगे मैं एक साथ लिख दे रहा हूँ दो तेन एक्जामपल उसको सालू कर लेंगे तो और क्लियर्टी हो जाएगे आप लोग इस लिख लिजी है आप लोग चोहें इसको सेट बना के लिखिएगा 3,1,3 जैसे आपका ये लिखा है तो G of F of 1 पे आया है G of F of 1 पे कितना आया है 3 आया है आप इसको कैसे लिखेंगे 1,3 सेट में G of F is equal to G of F of 3 3 पे आया है तो 3,1 फिर उसके बाद G of F of 4 4 पे कितना आया है 3 आप लोग ऐसे इसको सेट में लिख लिजीएगा मैं आप लोगों को ये संधाना चाहरा था कि ये value कैसे आएगी 1 पे कितना है 3 means G of F of 1,3 G of F of 3 कितना है 1 G of F of 4 कितना है 3 तो आप लोग इसको लिख लिजीएगा आप लोगों का ये real answer है चलिए अब मैं आप लोगों एक साथ लिख दे रहा हूँ जो लोग अब तक नहीं समझ पाए है वो इन दो एक्जाम्पल से समझने का प्रयास करेंगे मैं दो कुश्चन आपको दो एक्जाम्पल और करा रहा हूँ जो लोग अब तक नहीं समझे है ध्यान से सुनेंगे समझ में आएगा चलिए देखिए फंचन आपको इस बार कितना दे रखा है R se R F of X आपको दे रखा है A kes square plus 2 G function भी आपका R se R है Mean set of real numbers तो जी आफ एक्षा आपको इतने दे रखा है X upon X minus 1 अब आप से क्या कूछ है Find F of G and G of F अब इस part में हम लोग दोनों करेंगे यह F of G मतलब क्या होता है पहले आप लोग इसको पढ़ना लिख सीखिए F of G मतलब क्या है F of G तो इसको हम लोग बिस्कलिए X के टम्मी है जो क्या बोलेंगे F of G of X यही लिखेंगे अब आप ध्यांस देखिए F of X आपके पास कितना है F of X आपके पास है X square प्लस 2 और आपको क्या निकालना है F of G of X जो हम लोग अब तक करते हैं वही फिर से करेंगे X की जगां आपका क्या गया है G of X तो आप क्या करेंगे X की जगां simply क्या रख देंगे G of X का square प्लस 2 और G of X आपको कितना दे रखा है X upon X minus 1 तो यहाँ पर put कर दीजिए X upon X minus 1 यह आपका G of X था whole square प्लस 2 मेरी साब से आप लोग इसको simplify कर लेंगे numerator का square प्लस 2 यह फिर आप यही पे रहने दीजिए अब G of F देखिए G of F का मतलब क्या होता है G of F का मतलब हुए G of F of X X के term में है तो लोग X की बाद कर रहे है इसलिए बार-बार मैं आपसे बोल रहा हूँ F of G आप यहाँ पे चाहे X लिख लिजिएगा यहाँ भी चाहे X लिख लिख लिजिएगा X की term में इसलिए मैं G of F of X यहाँ पे लिख रहा हूँ तो G of F of X निकालना है बापको basically आप यहाँ पी देखिए आपको G of X कितना दे रखा है X upon X minus 1 G of X आपको यह दे रखा है ध्यान से चुनिए G of X आपको यह दे रखा है X upon X minus 1 आपको क्या निकालना है G of F of X तो X की जगह आपको क्या कर रहे है F of X रख रहे है तो अगर यहाँ पे X की जगह F of X रख रहे है तो यहाँ भी रख दे जिए F of X upon F of X minus 1 अब ध्यान से देखिए F of X की वैलू आपको पता है X square plus 2 F of X की जगह दे रखेंगे X square plus 2 upon X square plus 2 minus 1 F of X आपको यह दे रखेंगे आपसे क्या पूछा है इस बार पहले आप ऐसे लिख लिजिए F of X आपको कितना दे रखा है X square minus 3 X plus 2 आपसे पूछा क्या है F of F of X ध्यान से देखिए X की जगह आपको क्या आगिया है F of X X की जगह आपको क्या आगिया F of X concept वही रहेगा जहाँ जहाँ X है वहाँ वहाँ F of X रख दीजिए यह लीजिए X की जगह मैंने F of X रखा square था square कर दिया minus 3 X की जगह F of X plus 2 अब आप ध्यान से देखिए F of F of X is equal to F of X आपको पता है X square minus 3 X plus 2 X square minus 3 X plus 2 हो सकता है थोड़ा calculation ज़्यादा हो जाए बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा concept वही रहेगा X square minus 3 X plus 2 plus 2 यह आपकर क्या हो जाएगा F of F of X आप लोग इसको solve करेंगे तो यह आपको होगा कहने के मतलब है आपको अब ऐसे मैं कितने भी question करा दूँ जब तक आप लोग नहीं करेंगे आप लोगों को नहीं आएगा आप लोग practice कीजिए concept मैंने आपको बता दिया concept क्या है F of F of X कैसे निकालते हैं अभी मैं इसी question में बोल दू F of F of X F of F of X concept में कोई change होगा क्या concept में कोई change नहीं होगा पहले हम लोग अंदर से solve करते हुए बाहर की तरफ आएंगे तो आप सब से पहले क्या solve करेंगे F of X F of X इतना है X square minus 3X plus 2 यहाँ पर रख दीजिए X square minus 3X plus 2 फिर क्या बन जाएगा यह F of X square minus 3X plus 2 अब जहाँ-जहाँ X है वहाँ-वहाँ X square minus 3X plus 2 रख दीजिए X square minus 3X plus 2 का whole square minus 3X square minus 3X plus 2 plus 2 अब F of this अब आपका F of F of यह आगया है अब आप से F of यह पूच्छा है F of इतना है यह लिखा हुए अब आप F के अंदर क्या करेंगे इसको लिख देंगे, पूरा-पूरा F के अंदर अब आप इसको लिख दीजिए इतना बड़ा अब जहाँ-जहाँ X है वहाँ-वहाँ यह लिख दीजिए calculation बड़ी होगी बहुत ज़गा calculation बड़ा होगा lengthy होगा सवाल थोड़ा कल मैं आप लोगों को inverse of function पढ़ाँगा उसके बाद NCIT exercise 1.3 भी हम लोग discuss करें तो चलिए फिर मिलते हैं next class में ओके, thank you class